नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने योट्यूब चैनल में दोस्तो अपने जीवन में धन दौलत पाने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति हर कोई व्यक्ति हर प्रकार के ऐसे टोने टोटके वे उपाय करता है जिससे कि वे हमेशा के लिए धनवान बन जाए इसलिए आज हम आपको आज वीडियो में हल्दी और चावल का एक ऐसा टोटका बताएंगे जिससे आप अपने जीवन को हमेशा ही समार लेंगे दोस्तो वैसे भी हल्दी का सीधा संबंद देव गुरु ब्रहसपती से बताया गया है और जो भी व्यक्ति अपने जीवन में धन दौलत चाता है वे देव गुरु ब्रहसपती को प्रसंद करना अवसे ही चाता है क्योंकि देव गुरु ब्रस्पती का सीधा संबंद आपके जीवन में आर्थिक रूप से आपको मजबूत करने के लिए होता है दोस्तो हमने अपने इस चैनल पर हल्दी के अने को टोटके डाले हैं अने को टोटके लोगों को बताए हैं जिनसे बहुत से लोगों ने उसका फायदा भी लिया है लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको एक खास उपाय बताएंगे इस टोटके को करने के बाद आप अपने जीवन में बहुती जल्दी धनवान बन जाएंगे बस आप इस वीडियो को पूरा अंतर तक देखें और कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली जै मातादी जै मालक्षमी एक बार अवश्य लिख दें दोस्तों आपको कुछ भी अपने जीवन में करने के लिए थोड़ा बहुत परिश्रम तो करना ही पड़ता है और जो व्यक्ति कमेंट बॉक्स में भगवान का नाम भी न लिख सके वे व्यक्ति किस परकार से अपने जीवन को समारेगा ये तो अब आप ही जाने या फिर उपर वाला भगवान ही जाने इसलिए दोस्तों जितना हो सके भगवान को याद करें और कमेंट बॉक्स में अपने पसंद की किसी भगवान का नाम जादा से जादा लिखें और वीडियो को शेयर करें क्योंकि दोस्तों गरंतों में बताया गया है कि जब भी कोई व्यक्ति किसी जरूरत मंद की कोई मदद करता है तो उसके उपर भगवान की किरपा बहुत ही जल्दी बरसने लगती है वहीं अगर आप वीडियो को या किसी भी वीडियो को जिसे किसी व्यक्ति का सायद भला हो स अगर आप उस तक पहुचाने में मदद करते हैं, तो उस व्यक्ति को मुफ्त में ही उसके जीवन को समारने की शिक्षा प्राप्त होती है, और आपको पुन्य की प्राप्ती होती है, साथ ही भगवान का नाम लिखने या पर उनका नाम जपने से आपके जीवन में जो भी आप उपाए करते हैं, उनका प्रभाव बहुत ही शीगर होने रगता है, तो बिना किसी देरी के आप वीडियो को पूरा देखें, कमेंट बॉक्स में अपने पसंद के भगवान या जै बजरंग बली अवश्य लिखें, साथ ही वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ हमें अब इस समस्याओं का अंत कर सकें, तो अब हम बात करते हैं आज के इस टॉपिक की हल्दी के तोटके, दोस्तो हल्दी के तोटके करने से आपको अपने जीवन में मान सम्मान, धन और संतान का सुख प्राप्त होता है, दोस्तो हर कोई व्यक्ति जीवन में धन प्राप्ती क लिए देव गुरु ब्रस्पती बगवान विश्णू के उपाय और टोटके करता है लेकिन इन उपायों को करने से पहले आपको एक छोटा सा कार्य और करना है वो हम आपको बताते हैं आप एक तामे का लोटा ले उसमें आप स्वच जल भर ले और उसके अंदर थोड़ा सा गंगा जल भी अवश्य में ला ले अगर आपके पास गंगा जल नहीं है तो कोई बात नहीं आप बाजार से ला सकते हैं और ना ही लाना चाहें तो भी कोई बात नहीं स्वच जल उसमें आप भर करके एक दिन पहले ही आप रख ले जिस दिन भी आप यूपाय करने वाले ह उससे एक दिन पहले ही रख ले और अगले दिन सुबह उठते ही बासे मुहे अपने घर का मुखे दर्वादा खोलने के बाद गर की चौकट पे और घर के बाहर की और थोड़ा सा उस पानी का छिड़काव कर दे और इस प्रकार से आप अपने दिन की सुरुआत करें और जिस उकरवार के दिन कर सकते हैं वैसे तो किसी भी दिन किये जाने वाला ये उपाय है क्योंकि मातारानी को और भगवान विश्नु को या फिर धन को अपने घर लाने के लिए किसी भी तित, तिवहार या मुहरत की आवशकता नहीं होती है हर दिन एक समान है भगवान के लिए और हमारे लिए भी क्योंकि हम अपने घर में माता को और धन वैबब को लाना चाते हैं लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो आप इसे शुकरवार या वीरवार के दिन करें खास और पर जिस दिन भी आप ये उपाय करेंगे उस दिन आप अपने घर में पोचा नहीं लगा मा लक्षमी आपके घर में तभी आती हैं जब आपका घर पवित्र हो अपने घर को पवित्र करने के लिए आपको क्या करना चाहिए अपने घर में आप पोचा तो लगाएंगे नहीं तो आप अपने घर में जाडू लगाने के बाद थोड़े से जल में पानी में आप उसक पुकारे में इस्तमाल होने वाली हल्दी इतनी पवित्र होती है कि आपके घर में इसके चड़काव होने से आपके घर में पवित्रता का आगवन होता है और माता लक्षमी आपके घर में प्रवेश करती है आप ध्यान रखें कि ये चड़काव आपके वर अपने घर के फर्स पही करना है, जीवन में हर प्रकार के कष्ट और कठनाईयों से लड़ने के लिए भगवान सुरदेव का आशिरवाद बहुत जरूरी है इसलिए आप इतना सब करने के बाद शनानादी कर लें और सुरदेव को जल और पित अवश्य करें सूर्य देव को जल और पित करने वाले जल में उस लोटे में थोड़ी सी हल्दी अवसे मिला लें ऐसा करने से देव गुरु ब्रस्पती माता लक्षमी और सूर्य देव का आशिरबात प्राप्त होता है जीवन की सभी कठनाईयां आपके लिए बिलकुल ना के बराबर हो जाती है और भगवान विश्णू और माता लक्षमी अत्यंत प्रसंद भी होते हैं और देव गुरु ब्रस्पती का आशिरबात आपको प्राप्त होता है और इस उपाय को करने के बाद से ही मान सम्मान में आपके इतनी बड़ोतरी होती है कि चारों दिशाओं से आपकी जैजैकार होने लगती है दोस्तों जब भी कभी आप अपने घर में पूजा करते हैं तो केबल भगवान विश्णु की या पर माता लक्ष्मी की अकेले पूजा कभी भी ना करें दोनों की पूजा हमेशा ही साथ में करें इससे आपको विबर्न प्रकार के आशिरवात तो मिलेंगे ही साथ ही आपकी पूजा भी पूर्ण तर सफल माने जाएगी दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खास जानकारी देने वाले हैं आज की वीडियो ये बहुत ही खास है इसलिए आप इस वीडियो को पूरा अंतर तक अवस्य देखें और कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली, जै मातादी, जै मालक्ष्मी या पिर जो भी आपके पसंद के भगवान हो जो जिनको आप मानते हूं एक बार उनका नाम अवस्य लिखें और वीडियो को शेयर करें और वीडियो को पूरा अंतर तक देखना न बूलें दोस्तों जीवन में हर कोई चाता है कि खूब पैसा आए, खूब मस्ती से लाइफ गुजरे लेकिन कुछ हमारी गलती होती है जिरकी बज़े से आप अपने जीवन में खूब सारा धन तो क्या कंगाली बरा जीवन बेतीत करने लगते हैं तो आप आपको बताते हैं कि आपको इसके लिए क्या करना चाहिए दोस्तों इसके लिए आपको अपने घर के अंदर की और से दाहिने हाथ यानि सीधे हाथ की तरफ आपको किसी भी एक तांबे या पीतल के लोटे में साबस्वच पानी बर करके रख लेना है और आपको ये प्रति दिन करना है, रातरी को सोने से पहले वहाँ पर एक पानी रख दे, एक पातर में या पर लोटे में भर करके रख दे, और हर दिन इसे बदलते रहे, पुराने वाले पानी को आप किसी भी पौदे में डाल दे, या फिर आप अगले दिन सुबह उठते ही उस पानी को किसी पौदे में डाल दे, और रातरी को फिर से नया साफ पानी पातर में भर करके रख दे, दोस्तो ये आपके लिए, आपके परिवार के लिए और आपके घर के जो धन है, धन्दौलत है, उसके लिए एक सुरक्षा कवचा काम करेगा, आप गर से कभी भी धन जाने नहीं देगा, अपितु हर प्रकार के negative energy को हटा करके आप घर में नया धन आने के मार्ग भी खोलेगा दोस्तों अगर आपके घर में पैसा नहीं टिकता तो आप क्या करें कि आप किसी भी छोटे से डब्बी में या पिर किसी भी पात्र में थोड़ी सी हल्दी बर करके अपने घर में पूजा करते हैं, वहाँ पर आप रख लीजिए और सुबह सुबह स्नानाधी करने के बाद, सुरदेव को जल चड़ा देने के बाद, आप अपने घर में भी अवस्य चड़ाए, ऐसा करने से आप अपने जीवन में धनवान होंगे माला माल होंगे, संतानवान होंगे समरे दीवान होंगे हर प्रकार के सुक वैवबब आपके चरणों में होंगे तो दोस्तों, इस से बड़ा आपको और जिन्दगी में क्या चाहिए हर प्रकार के सुक, सुविदा और भौतिक जिन्दगी से आप परिपूर्ण जिन्दगी जिएंगे इसके अलावा दोस्तों, आप अगर जल्दी से रिजल्ट चाहते हैं, कि जल्दी से जल्दी आपके सभी मनुकामना पूरी हो जाए, तो आप क्या करें? आप दो तुल्सी के पत्ते तोड़ कर लाएं और उसके उपर हल्दी का टी का लगा करके आप भगवान विश्णू के चरणों में और दूसरा पत्ता माता लक्ष्मी के चरणों में रख दें ये कारे आप पढ़ते जिन पूजा के समय σουबह-सुबह अवश्य करें आप देखेंगे कि आपका जो भी मनुकामना है बहुती शिग्र, अन्ने उपाय करने के मकाबले बहुती शिग्र आपके मनुकामना पूर्ण हो जाएगी चाहे हो कुछ भी मनुकामना हो खासकर से धन दोलत से जुड़ी हुई मनों कामना है तो बहुत ही शीगर पूर्ण हो जाती है दोस्तों तो दोस्तों आज की इस वीडियो में क्यावली तना ही कल फिर आफसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक ले दे में जाता दने बाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जै बजरंग वली जै मातादी जै मालक्षमी